हीएलो फ्रेंट्स वर्कम टो मै चानल आज हम पर्बस बनाएंगे पॉप्स लिस के हम पीपर कटिंग करेंगे यह मैने पेपर लिया है इसे हम डबल फोड करेंगे सबसे पहले हम छेस्ट का वन फोल लेंगे चेस्ट है 36 है km गोंन फोल त clarification नवेंच, तो नवेंच लेंगा मिसली उस हिसाब सेम, परफोल करेंगे एक ताक प्याप्राम करेंगे इस तरह सेम अब हम स्लू की लेंगे, स्लू की लेंगे पाच इंच तो उसमें हम आधा इंच मिलाएंगे, सिलाई के लिए पाच इंच लेंगे यहां पर निशान लगाएंगे और पप के लिए हम देड़ इंच एक्ष्टा लेंगे उपर यहां पर हमारी पप के लिए हमने एक्ष्टा लिया देड़ इंच यहां से हम इंच पर निशान लगाएंगे जो हमर चेश्ट का वन फोर्थ है इसन बोक्स बना लेंगे इस तरह सामें पर आने अब हम इसका सेंटर निकालेंगे नव इंच का नव इंच का नव इंच का उपर के और देड इंच पिनिशन लगाएंगे और हम यह तीनों पॉइंट्स को मिला कि इसी दिलाइन देंगे यहां से इस तरह समें इसी दिलाइन देंगे और यहां भी सी दिलाइन देंगे इस तरह से यहासे रहा है ह Haiti बैलने यहां से 10 पिनिशन लगाएंगे और यहांसे रहा हम दो एंच के और यहांसे हम अंदर कियो कि धेशिकर के लिए एक इंच के लिए ये की पीनिशन लगाएंगे यहां से इस तरह से अब हम इसको आर मॉलका शेप देंगे इस जो आमने दो इंच का पॉइंट ले आए इसको मिलाते वे इस तरह से इस तरह से हम आर मॉलका शेप देंगे अब हम इसे कट करें अब हम इसे कट करें अब है यह तो हमार बैक कार मॉलका शेप हो गया फ्रंट के लिए हम थोड़ा सा कि इस तरह से शेप देंगे हुआ हाद बैक, बहुआ है कार फ्रें से शेप प्रें कि इस तरह से एपर कटिंग तैयारे पॉप्स लूइज की अगले वीडियो में हम इसे कपड़े पर रखकर कैसे कट करते और उसे कैसे सिलते यह बताएंगे अगर आपको मेरा वीडियो पसना है तो लैक कीजे प्लिस सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक्यू फर वाचिंग मैं वीडियो अगले वीडियो